जय हिंद, मैं Navin Kumar Singh. BPSC TRE 3.0 exam तो रद्द हो गई, लेकिन अब आगे क्या, अभ्यर्थी क्या सोच रहे हैं अब आगे के बारे में? क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो परिस्थिति अभी बनी है उसके अकॉर्डिंग TRE 1, TRE 2 दोनों पर भी प्रश्न चिन्ह लग गया है कि उसकी भी जांच होनी चाहिए। और TRE 2 खास करके शंकाएं अब जाकर के वहां पर भी बन गई है कि क्या वहां भी धांधली हुई है, क्योंकि TRE 1 के बनिस्बत अचानक TRE 2 में इतना अधिक कट ऑफ पहले से ही एक शंका उत्पन्न कर रही थी, लेकिन अब जाकर के जब TRE 3 का मामला फंसा, जिस तरीके से आर्थिक अपराध इकाई लगातार तह में जाने का प्रयास कर रही है कि आखिर bpsc के, के कितने अधिकारी इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं, क्या TRE 2 में भी इसका प्रभाव पड़ा है, तो ये सारी बातें अब जांच के दायरे में आ चुकी है। अभी आप देखे होंगे कि उत्तर प्रदेश में भी कई जगह पे छापेमारी लगातार चल ही रही है और आर्थिक अपराध इकाई धीरे धीरे और सख्त हो रही है। तो सबसे पहले तो आर्थिक अपराध इकाई को धन्यवाद देना चाहते हैं तमाम अभ्यर्थी की तरफ से कि उन्हीं के कारण अभी जा कर के ये TRE 3 रद्द हुआ और TRE 2.0 में अब ये देखना है कि वहाँ मामला किस तरीके से गड़बड़ हुआ है अथवा नहीं हुआ है, और अगर गड़बड़ हुआ है तो उसके दोषी पकड़ में आते हैं कि नहीं, अगर पकड़ में आते हैं तो उन पर क्या कार्रवाई होती है, क्या TRE 2.0 संपूर्ण रूप से कैंसिल हो सकती है अथवा जो आ, पकड़ में अगर जो, जो टीचर आएंगे, जो अभ्यर्थी अगर लाभ लिए होंगे इनडायरेक्ट रूप से, सिर्फ उन पे गाज गिरेगी। बहुत तरह की बातें हैं, लेकिन हमको लगता है कि अभी TRE 1.0, TRE 2.0 की तरफ मुखातिब ना हो करके TRE 3.0 पर पूरी तरीके से अभ्यर्थी को फोकस करनी चाहिए। और अब ये एक बड़ा सवाल है कि अब आगे एग्ज़ाम कब तक, क्योंकि आपका 5 अप्रैल को 9, 10th, 11, 12th का एग्ज़ाम एक तरीके से टेंटेटिव था, कंफर्म ही था, लेकिन वो भी एग्ज़ाम अब कैंसिल कर दिया गया। तो अब क्या लगता है कि ये एग्ज़ाम संपूर्ण रूप से यानी कि TRE 3.0 में 1 2 5 6 2 8 9 10 11 12 कब तक हो सकती है? तो अभी जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि स्कूल वगैरह, कॉलेजेस वगैरह सब अब कंप्लीट इलेक्शन की तैयारी में लग गए हैं, वहाँ पर कैंपेन लगातार अब पुलिस का हो गया है, डेरा वहाँ पर अपना बनाए हुए हैं और पूरी तरीके से प्रभावित है वो सारा सिस्टम। तो अब सवाल ये उठता है कि अब आगे इलेक्शन के बाद कब तक ये एग्ज़ाम संभावित हो सकती है? तो आप यूँ समझ सकते हैं कि जून फर्स्ट वीक में तो रिजल्ट ही आएगा, तो अब जून जुलाई तक ये एग्ज़ाम जा सकता है और इसका प्रभाव TRE 4.0 में भी निश्चित रूप से पर, पड़े पड़ेगा और TRE 4.0 अब आ, बहुत ज़्यादा आगे और बढ़ सकता है। कहने का मतलब ये है कि अगर जून जुलाई में TRE 3.0 ही संभावित होगी तो उसके तीन चार महीने आगे या उससे भी आगे TRE 4.0 जा सकती है। अब सवाल ये उठता है कि दो महीने ढाई महीने का जो समय सारे छात्रों को इस बीच में मिल पा रहा है, तो उसमें किस तरीके का आपकी रणनीति होनी चाहिए जिससे आप अपना परफॉर्म आप अपने परफॉर्मेंस को और धार दे पाएँ। दो तरह की बातें हैं। एक तो ये है कि इस स्टूडेंट का जो पढ़ने का लय था वो लय अब टूट गया है। अगस्त में पहले से संभावित था, अगस्त में होता तो कोई बात नहीं था, लेकिन जब मार्च में कर दिया गया और मार्च के हिसाब से सब अपने को तैयार कर लिए, तब जाकर एग्ज़ाम कैंसिल हुआ। अब जो डेट एक्सटेंड हो रहा है जिसका पता नहीं है कि एग्जैक्ट ये एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, तो शंकाएँ आशंकाएँ या आप जो परेशान हो रहे हैं ये परेशानी स्वाभाविक है। तो अब सवाल ये उठता है कि बहुत सारी निगेटिव बातों से बचते हुए, निगेटिव बातों को इग्नोर करते हुए अपने परफॉर्मेंस को लगातार इस बीच आपको इम्प्रूव करना होगा, क्योंकि जो पर, जो स्थिति अभी बनी है एग्ज़ाम कैंसिल करने होने की नौबत आई तो आगे अब संभावनाएँ कम होगी, क्योंकि जिस हिसाब से जांच चल रहा है निश्चित रूप से सरकार पूरी तरीके से सतर्क हो करके ही अब आगे एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगी, तो संभावनाएँ नगण्य हो जाएगी आपका आगे क्वेश्चन आउट होने का। ऐसा आप सोच सकते हैं, गारंटी नहीं है लेकिन सोच सकते हैं। उस हिसाब से दो महीने ढाई महीने का टाइम का आपको सदुपयोग करना है। और जिस तरीके से TRE 3.0 में इस बार जो one two five six two eight में क्वेश्चन का लेवल रहा, जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया, उसको आधार बना करके आगे का तैयारी आपको कंटिन्यू रखना है। आधार बनाने का मतलब ये हुआ कि अभी आप देखें कि सिक्स टू एट में सोशल साइंस में अगर हिस्ट्री की बात करें तो जैसे मोर देन फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन आपका वर्ल्ड हिस्ट्री से पूछ दिया। आ, उसी तरीके से पॉलिटिकल साइंस में देखें एक टॉपिक लोकतंत्र से कितना क्वेश्चन पूछ दिया है। तो इन सारे टॉपिक पर खासा फोकस आपको करना चाहिए। और भी मैथ एंड साइंस में भी देखना है कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा, और T R E one T R E two को भी बेस में आपको रखना है, उसको भी इग्नोर नहीं करना है। सारे लेवल को मिला करके अपने को तैयार करने का प्रयास करना है। तो अब पढ़ा हुआ तो आपका लगभग सारा कुछ हो गया था, अब अधिक से अधिक बेहतर रिवीजन की तरफ आपको मूव करना चाहिए, अधिक से अधिक क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना चाहिए, अधिक से अधिक सेट का प्रैक्टिस करना चाहिए।
और जो भी कमियां अगर रह गई होगी तो इस बीच में उसको इम्प्रूव करने का प्रयास करना चाहिए। जहां तक platform by navin kumar singh का सवाल है तो आफ्टर होली अब प्रैक्टिस सेशन यूट्यूब पर तो आपका अलग चलेगा, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके अलावा भी छोटा-छोटा बैच ऐप पर कुछ-कुछ उस तरह का आ सकता है, जस्ट रिवीजन कराने के लिए टॉपिक वाइज और क्वेश्चंस का कलेक्शन, स्पेशली ऑप्शन सहित पूरा डिस्कशन, और ख़ास करके उस तरह का क्वेश्चन का कलेक्शन जैसा अभी पूछा गया है और उस हिसाब से उसका सॉल्यूशन, मतलब एक अरेंज वे में, जिससे कि अधिक से अधिक आपको फ़ायदा हो पाए। तो और दूसरी बात एक और हम बता देना चाहते हैं कि अभी आप देखेंगे आगे होली आपका है। सबसे पहले तो होली की शुभकामनाएं सभी को, और जो स्टूडेंट आगे जो अपना उपलब्ध बैच है या अपकमिंग बैच जो स्टार्ट होने वाली थी TRE 4.0 को लेकर के, तो अगर छात्र कुछ उस बैच को बाय करना चाहते हैं तो उनके लिए एक स्पेशल हमने होली के उपलक्ष्य में ऑफर लाया है कि वैसे तो सब बैच का फ़ी इस बार बहुत कम रखा गया, 999 में सब्जेक्ट प्लस जीएस इस बार कंप्लीट चेंज कर दिया गया, लेकिन फिर भी उसमें भी एक ऑफर लाया गया है होली के उपलक्ष्य में कि जो भी 499 से ऊपर का अपना बैच है सब में 30% आपका ऑफ मिलेगा। ये आज यानी 22 तारीख से लेके 31 तारीख तक इसमें होली 30 करके आपको कूपन कोड लगाना होगा, होली 30 कूपन कोड लगाना होगा, जिस होली और 30 के बीच में गैप आपका नहीं होना चाहिए। और ये आपको platform by navin kumar singh app पर उपलब्ध बैच में ये सुविधा मिलेगी। तो जो स्टूडेंट चाहें इसका लाभ उठा सकते हैं। और जो बातें अभी हम बताएं आपको कि छोटी-छोटी बहुत सारी बैचेज आएंगी प्रैक्टिस के लिए आफ्टर होली, यानी कि अप्रैल के फर्स्ट वीक से, तो उसके लिए भी आप तैयार रहें और आप खुद भी एक अरेंज हुए में बेहतर तरीके से तैयारी में आप लग जाएं, जिससे कि इस अपॉर्चुनिटी का लाभ आप उठा पाएँ। हम मानते हैं कि आप क्या परेशानी फील कर रहे हैं, क्या मनोभाव आपका होगा, लेकिन उससे तो काम नहीं होना है, कोई एक्सक्यूज नहीं अभी रहना है, बल्कि आपको और बेहतर तैयारी में लग जाना है कि इस बढ़े हुए कंपटीशन में कैसे अपना एक सीट हम सुनिश्चित कर पाएँ। तो इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे, बातें बहुत सारी हैं, धीरे-धीरे और भी बातों पर अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद।